दिखाना है, प्लस माइनस करके दिखा देते हैं उसको, सेल्स रिटर्न, परचेज रिटर्न वगैरह को। उसके बाद है डायरेक्ट एक्सपेंसेस क्लियर नहीं, उसके पहले क्या दिया, sales return, cash sales, credit sales, उसके बाद दिया है sales purchase return, sales return, तो सेल्स क्रेडिट में आएगा, सेल्स रिटर्न उसमें से माइनस हो जाएगा। फिर डायरेक्ट एक्सपेंसेस, उसमें क्या क्या दिया देखिए, दिया फ्रेट,
Freight, freight, import duty, clearing charges,
हाँ जी, ये इंपोर्ट ड्यूटी मतलब वही कस्टम ड्यूटी हो गया जो बाहर से गुड्स इंपोर्ट करते हैं, तो इंपोर्ट ड्यूटी, फ्रेट, फ्रेट कभी कभी क्वेश्चन में कैरेज, ये फ्रेट आउटवर्ड यानी कैरेज आउटवर्ड लिखा हो तो वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाता है, ओनली फ्रेट लिखा हो तो ट्रेडिंग अकाउंट में ही आएगा। तो freight, import duty, clearing charges, goods बाहर से आता है तो क्लियरिंग का जो लगता है, बाहर निकलते हैं गुड्स वहां से क्लियरिंग होके,
customs, custom duties.
हाँ जी कस्टम से, तो वो सब डायरेक्ट खर्चों में हो गया। तो ये सब ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में आएगा। Cost of goods distributed as free sample minus हो जाएगा परचेज में से। Goods withdrew by the trader for personal use, personal use के लिए गुड्स निकालते हैं उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग्स।
Withdraw
पर्सनल यूज के लिए जो गुड्स निकालते हैं उसको बोलते हैं ड्राइंग्स, तो ये भी माइनस हो जाएगा परचेज में से। फिर गुड्स डैमेज बाय फायर, ये भी माइनस हो जाएगा।
ये भी हो जाएगा माइनस परचेज से।
हाँ जी, छोटा सा ही क्वेश्चन है ये। अब इसमें एक चीज और ध्यान दीजिएगा सब लोग, ये जो दिया हुआ है नीचे में देखिए, cost of closing stock one lakh twenty five thousand but its market value one lakh fifty thousand. तो हमेशा ध्यान देना है, वैसे तो प्राय क्लोजिंग स्टॉक की एक ही वैल्यू दी रहती है, पर इसमें दो दो वैल्यू दे दी है, मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस। तो हमेशा क्लोजिंग स्टॉक का valuation market price and cost price, whichever is less, जो दोनों में कम हो उस पे होता है, जो दोनों में कम होता है, विच एवर इज लेस। तो यहाँ पर दोनों में कम कौन, कौन कम है, कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस पे शो करेंगे अपन, कॉस्ट प्राइस कम है, तो हमेशा क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन मार्केट प्राइस और cost price whichever is less पे होता है। अब आगे आपका Manufacturing अकाउंट, अब इसका फॉर्मेट अलग से बताएंगे। अभी तक अपन ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट पढ़ रहे थे।
ये Manufacturing अकाउंट आपके सिलेबस में लिखा हुआ भी है, आपके उसमें है भी Manufacturing अकाउंट।
जी सर।
अब कभी पूछा तो शायद है कि नहीं पूछा, ध्यान नहीं है मेरे को उतना, लेकिन शायद कम पूछता है Manufacturing अकाउंट। लेकिन यदि Manufacturing अकाउंट पूछता है तो पहले Manufacturing बनता है, उसके बाद ट्रेडिंग बनता है, उसके बाद फिर profit & loss बनता है। Manufacturing पूछेगा ना तो पहले Manufacturing बनता है, फिर ट्रेडिंग बनता है। तो इसको अपन पूरा भी पढ़ेंगे, इसको समझाता हूं मैं आपको। ये Manufacturing अकाउंट, ये जो मैं आपको नोट्स भेजा हूं उस नोट्स में है ये जो आज आपको नोट्स भेजे हैं अपन Manufacturing अकाउंट का। Manufacturing अकाउंट कौन बनाता है? जो गुड्स का Manufacturing करता है वो Manufacturing अकाउंट बनाता है। क्यों बनाता है? भाई गुड्स बनाओगे तो गुड्स की कॉस्ट कैसे पता चलेगी आपको कि जो हम गुड्स बना रहे हैं उसकी कॉस्ट क्या है, cost of finish goods produce, कि जो गुड्स हम बना रहे हैं उसकी कॉस्ट मालूम करने के लिए Manufacturing अकाउंट बनाया जाता है मैन्युफैक्चरर द्वारा to find cost of production, cost of finished goods, कि हमने जो गुड्स बनाया उसकी कॉस्ट मालूम करने के लिए। और उसके बाद जो गुड्स आपने Manufacturing किया है उसकी जो भी कॉस्ट आई है उसको ट्रांसफर कर दिया जाता है Manufacturing अकाउंट से कहाँ? ट्रेडिंग अकाउंट में। Manufacturing का बैलेंस कहाँ ट्रांसफर होगा? ट्रेडिंग अकाउंट में। तो जब क्वेश्चन में Manufacturing दिया हो तो पहले Manufacturing बनेगा, उसके बाद ट्रेडिंग अकाउंट बनेगा। Manufacturing का बैलेंस ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है। और एक चीज, Manufacturing में हमेशा डेबिट ही ज्यादा होगा, कभी क्रेडिट ज्यादा हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि आप कोई भी गुड्स की Manufacturing करोगे तो उसमें तो आपको खर्चे ही करने पड़ेंगे। भाई Manufacturing में तो खर्चा ही होता है, तो हमेशा डेबिट ही ज्यादा रहेगा इसका, उसको फिर ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो अपन अब इसको पढ़ना शुरू कर रहे हैं। यहां पर लिखा है, a businessman who is manufacturing the goods prepare manufacturing account to find the cost of production at his factory, कि भाई उसका गुड्स का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना हुआ। तो इसको कैसे बनाओगे आप लोग? तो जितने भी गुड्स को बनाने में एक्सपेंसेस होते हैं वो सब डेबिट साइड, जितने भी गुड्स को बनाने में एक्सपेंसेस होते हैं सब डेबिट साइड।
और क्रेडिट में कोई गुड्स वापस रिटर्न कर दिया है, उसका क्लोजिंग स्टॉक बच दिया है, बच गया है, या कोई स्क्रैप बेच दिया तो वो सब चीजें। तो एक बार अपन इसका पढ़ लेते हैं डिटेल। सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक, लेकिन इसमें ओपनिंग स्टॉक Manufacturing अकाउंट, मैं वापस एक बार शॉर्ट में आपको बता दूँ कि ये Manufacturing अकाउंट पूरा फैक्ट्री से रिलेटेड है, पूरे फैक्ट्री के खर्चे इसमें आते हैं। तो ओपनिंग स्टॉक, तो ओपनिंग स्टॉक कौन सा, किस चीज का? तो यहाँ पर लिखा है ओपनिंग स्टॉक रॉ मटेरियल का और एक और वर्क इन प्रोग्रेस का, दो दो ओपनिंग स्टॉक इसमें आ सकते हैं। एक मिनट आपका म्यूट कर देता हूँ प्रकाश जी, माइक्रोफोन से आवाज आ रहा था इसलिए। तो यहाँ पर देखिए ओपनिंग स्टॉक दो, एक रॉ मटेरियल का और एक वर्क इन प्रोग्रेस का। क्वेश्चन में जब इस टाइप का क्वेश्चन जो रहता है ना Manufacturing वाला, उसमें तीन तीन ओपनिंग स्टॉक मिल जाएँगे आपको। एक opening stock of raw material, opening stock of work in progress, opening stock of finished goods. तो फिनिश्ड गुड्स वाला ट्रेडिंग अकाउंट में आता है और रॉ मटेरियल और वर्क इन प्रोग्रेस का Manufacturing में। ये वर्क इन प्रोग्रेस क्या है? वर्क इन प्रोग्रेस मतलब जो गुड्स अभी जिस डेट को आप अकाउंट क्लोज कर रहे हो, अकाउंट बना रहे हो, हाँ, जो कंप्लीट नहीं हुआ है, इनकम्प्लीट है, सेमी फिनिश्ड है, उसको अपन सेमी फिनिश्ड बोलते हैं, अनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट भी बोल सकते हैं और वर्क इन प्रोग्रेस भी बोलते हैं।
कंप्लीट नहीं हुआ।
और रॉ मटेरियल मतलब कि भाई आप Manufacturing कर रहे हो, हाँ, कच्चा माल की Manufacturing के लिए आपको जो रॉ मटेरियल खरीदना पड़ेगा, जिसके फिर उससे आप गुड्स को फिनिश करोगे।
कच्चा माल जो।
उसके बाद तो ये तो ओपनिंग स्टॉक हो गया। उसके बाद purchase of raw material, purchase of finish goods दिया रहेगा तो वो ट्रेडिंग में चले जाएगा। फिर माइनस परचेज रिटर्न, फिर वेजेस। अब देखिए भाई सब लोग ध्यान दीजिएगा, हमने ट्रेडिंग अकाउंट में भी वेजेज लिखा था, लेकिन जब क्वेश्चन में आपको Manufacturing एंड ट्रेडिंग दोनों बनाने के लिए बोल देता है तो जितने भी फैक्ट्री से रिलेटेड एक्सपेंसेस है सब Manufacturing में चले जाएँगे। जो अभी तक आपने ट्रेडिंग में लिखा था वो सब इसमें ट्रांसफर हो जाएँगे Manufacturing में। हाँ, क्वेश्चन में यदि क्वेश्चन में Manufacturing अकाउंट बनाने के लिए नहीं बोला है तो ये सब चीजें ट्रेडिंग में आती है। Wages, carriage inward, coal gas power, factory rent, rates tax, ये सब आप थोड़ी देर पहले पढ़े थे, तो ये सब इसमें आ जाएँगे क्योंकि ये पूरे Manufacturing से रिलेटेड है, पूरा ये फैक्ट्री से रिलेटेड है। वेजेस, कैरेज या carriage inward, coal gas power and water, factory rent, rates, taxes, lighting, heating, Depreciation on factory building and plant and machine. Factory में जो प्लांट एंड मशीन बिल्डिंग वगैरह यूज होते हैं उनका डेप्रिसिएशन। स्टोर्स कंज्यूम अपन उसमें पढ़े थे ट्रेडिंग में, लेकिन ट्रेडिंग में आपका तभी आएगा जब मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट आपको प्रिपेयर करने के लिए क्वेश्चन में नहीं बोला है।
सर सर आप ये बता रहे थे कि अ, अगर जो ट्रेडिंग अकाउंट बनाना रहे मैन्युफैक्चरिंग तो क्या करना सर? उस बीच मेरा फोन आ गया था, मैंने काट दिया, मैं नहीं सुन पाया पूरा।
मतलब ट्रेडिंग क्वेश्चन में मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बोलेगा तो पहले मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग दोनों बनाना है तो पहले मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनता है और मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट से अपने को पता चल जाएगा कि हमने जो गुड्स बनाया उसकी क्या कॉस्ट है, उसको फिर ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं और उसके बाद ट्रेडिंग अकाउंट बनेगा। तो अभी अपन उसके बाद यही चालू किए अपन की मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में जितने भी खर्चे होते हैं फैक्ट्री से रिलेटेड वो सब मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट के डेबिट में आएँगे। और सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक, उसके बाद जो भी खर्चे हैं, wages, carriage, coal, gas, power, factory rent, यही खर्चे जब आप मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट नहीं बनाते हो तो यही सब चीजें कहाँ आती है अनिल जी? ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाने के लिए बोल देता है तो ये सब फैक्ट्री वाले के खर्चे जितने भी है सब मैन्युफैक्चरिंग के डेबिट में आएँगे। और जब मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट नहीं बनाना है तो यही सब ट्रेडिंग में चले जाता है, वेजेस, कैरेज और कोल, गैस, पावर, ये सब।
सर इसमें जैसे कोई फैक्ट्री खड़ा कर उसमें लोन ले रहा है बैंक से।
हाँ जी।
सर जैसे कोई फैक्ट्री कोई यूनिट स्टैब्लिश कर रहा है उसके लिए यदि बैंक से लोन लिया है तो वो भी डेबिट साइड में ही आएगा क्या?
हम्म, लोन वगैरह तो उसमें आ जाते हैं profit and loss में, इंटरेस्ट ऑन लोन, उसको मैन्युफैक्चरिंग में नहीं डालेंगे क्योंकि फैक्ट्री सेटअप करके वो गुड्स बेचेगा तो वो सबसे इनडायरेक्ट खर्चे माने जाएँगे।
अच्छा अच्छा, ओके जी जी।
अब जैसे किसी ने अपनी खुद की कैपिटल लगाया और कैपिटल पे इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, वो सब उसमें आता है profit and loss account में।
जी।
और इसके बाद क्या था, stores consumed, excise duty, supervisor salary.
stores Stores consumed क्या हुआ सर? मतलब जो जहाँ स्टोर किया जाता है।
मतलब अपन जैसे कोई भी चीज का, जैसे मान लो कोई फर्नीचर डीलर है, कोई फर्नीचर का मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, तो अब उसने कोई लकड़ी वगैरह ये सब जो खरीदते हैं वो सब उसके लिए रॉ मटेरियल हो गया। अब उसको बनाने में वो और भी कुछ मटेरियल यूज कर रहा है। अब जैसे फेविकॉल वो यूज हो रहा है, उसको बनाने में खिले यूज हो रहे हैं, छोटे छोटे बहुत सारे मटेरियल, उनको अलग अलग ना लिखकर स्टोर्स की कैटेगरी में डाल देते हैं, उसको स्टोर्स कंज्यूम बोलेंगे अपन।
नहीं तो मतलब इसमें जो साइड में जो मटेरियल चाहिए,
हाँ जी,
जो उसको बनाने में जो छोटे छोटे साइड में मटेरियल चाहिए,
हाँ, रॉ मटेरियल के अलावा और कुछ भी मटेरियल उसमें यूज होता है गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में, छोटे मोटे मेन रॉ मटेरियल के अलावा वो सब स्टोर्स कंज्यूम की कैटेगरी में आ जाता है।
तो उसको रॉ मटेरियल में ही नहीं डाल सकते हैं सर, सारा चीज डाल दें तो सारा चीज यदि रॉ मटेरियल में डाल दें।
हाँ जी, अब जैसे, जैसे बताओ कोई फैक्ट्री के लिए टेबल बना रहा है मैन्युफैक्चरिंग, तो लकड़ी तो रॉ मटेरियल, अब वो खिला यूज हो रहा है, खिले को कैसे रॉ मटेरियल बोलोगे आप? स्क्रू को बोलेंगे रॉ मटेरियल?
नहीं नहीं,
नहीं बोलेंगे ना।
मतलब डायरेक्टली जो, जो फिनिश्ड गुड हो उसमें वो डायरेक्ट घुसा हुआ नहीं हो, मतलब उसको बनाने में उसका उपयोग हुआ है ना।
हाँ, तो फैक्ट्री के खर्चे हैं, लेकिन वो सब material raw main raw material के अलावा और जो चीजें उसमें यूज हो रही है छोटे मोटे मटेरियल, तो वो सब स्टोर्स कंज्यूम की कैटेगरी में डाल दिए जाते हैं, क्योंकि छोटे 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 अलग अलग उनको कहाँ एक मतलब अलग अलग दिखाएँगे, इतनी सारी आइटम कुछ रहती है तो, तो उन लोग क्या करते हैं पूरा एक साथ शो कर देते हैं।
हम्म
जैसे बिजनेस में होता है ना सन्ड्री एक्सपेंसेस या मिसलेनियस एक्सपेंसेस, कि कोई छोटे छोटे खर्चे होते हैं दस बीस पच्चीस पचास रुपए के, तो उन लोग अलग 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 उसको ना दिखा के एक साथ मिसलेनियस एक्सपेंडिचर में डाल देते हैं।
हम्म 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 हम्म।
वैसे ये स्टोर्स कंज्यूम की कैटेगरी में आ जाता है इसमें।
हाँ सर, जैसे हम लोग जैसे कोई सामान प्रोड्यूस प्रोडक्शन हो रहा है उसमें जैसे कोई मशीन हम भाड़े पे ला रहे हैं, वो डायरेक्ट वो मशीन हमारे पास नहीं है, तो वो, वो उसका एक्सपेंस किसमें जाएगा?
हम्म, तो उसका तो इसी में आएगा क्योंकि वो तो फैक्ट्री से रिलेटेड है। उसका डेप्रिसिएशन देखो, अब भाड़े में नहीं लाओगे खुद यूज करोगे तो ये देखो डेप्रिसिएशन चार्ज किए अपन,
अच्छा, स्टोर्स कंज्यूम में। अच्छा अच्छा,
देखिए ना depreciation on factory building plant and machine. और यदि मशीन किराए में,
नहीं ये तो हमारा जो हमारे पास है उस उसका डेप्रिसिएशन है सर, मान लीजिए बाहर से ला रहे
हाँ, और आपके पास नहीं है तो उस पर डेप्रिसिएशन नहीं लगेगा, उस पर रेंट लगेगा, तो इसकी जगह रेंट आ जाएगा उसका।
हैं, ये डेप्रिसिएशन की जगह पे।
हाँ जी,
जी जी
जैसे फैक्ट्री बिल्डिंग का रेंट वगैरह है वैसे उसका मशीन का भी रेंट वगैरह आ जाएगा।
जी।
तो ये हो गया मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट का डेबिट साइड। इसमें पूरे फैक्ट्री से रिलेटेड एक्सपेंसेस है और कुछ भी नहीं है इसके अलावा। और इधर, अब इधर कुछ ज्यादा नहीं है, देखो क्लोजिंग स्टॉक, उसमें रॉ मटेरियल भी है, वर्क इन प्रोग्रेस, दोनों में से कोई चीज का क्लोजिंग स्टॉक हो सकता है। जैसे ओपनिंग स्टॉक वैसे क्लोजिंग स्टॉक, जो वर्ष के शुरू में होता है वो ओपनिंग, जो एंड में बच गया वो क्लोजिंग। उसके बाद सेल ऑफ स्क्रैप, फैक्ट्री में कोई स्क्रैप वगैरह निकल जाता है उसको बेच देते हैं, तो उससे जो भी पैसा मिलेगा उससे हमारी कॉस्ट कम हो जाती है, तो वो आ गया इधर सेल ऑफ स्क्रैप।
उसके बाद दोनों तरफ का डिफरेंस कैलकुलेट किया जाता है दोनों साइड का, और वो जो डिफरेंस आएगा, और इसमें हमेशा डेबिट ही ज्यादा होगा, कभी भी इसमें क्रेडिट ज्यादा नहीं होगा, हमेशा डेबिट ही ज्यादा रहेगा। तो क्रेडिट में क्या लिखेंगे, बाई ट्रेडिंग अकाउंट, और जितना भी डिफरेंस आएगा वो लिख देंगे। वो हमारा कहलाता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या cost of finished goods.
Sir इसमें जैसे वो प्रोडक्शन कर रहे हैं उसमें बहुत सारे प्रोडक्ट जो मटेरियल है
हाँ,
नहीं पाए, उसको कहाँ देंगे, रखेंगे?
मैं समझा नहीं क्या बोल रहे हो आप।
जैसे बहुत सारे मटेरियल जैसे प्रोडक्शन हो रहा है ना सर, तो वो कंप्लीट नहीं हो पाया
तो प्रोडक्शन में जो भी चीज होगा तो वो फैक्ट्री में यूज हो रहा है कि फैक्ट्री के बाहर?
फैक्ट्री में।
तो फैक्ट्री से रिलेटेड जो भी खर्चे हैं सब Manufacturing में आएँगे टोटली। ये तो अपन मेन मेन नाम लिखे, मान लो इसके अलावा भी कभी कोई फैक्ट्री का खर्चा दे देगा तो वो सब इसी में आएगा Manufacturing में।
हम्म,
भाई गुड्स को बनाने में जो भी खर्चा होता है फैक्ट्री में और कुछ भी खर्चा होगा सब Manufacturing. गुड्स को बना के गोडाउन तक लाने तक के खर्चे सब Manufacturing.
हम्म।
अब जब Manufacturing अकाउंट बनाओगे तो ट्रेडिंग अकाउंट एकदम छोटा हो गया देखो। और पहले तो ये देखो Manufacturing में अपन डिफरेंस कहाँ ट्रांसफर किए, बाई ट्रेडिंग अकाउंट करके लिखे थे ना, ये देखो क्रेडिट में बैलेंसिंग फिगर से आएगा ये अमाउंट। उसके बाद देखिए ये ट्रेडिंग, ट्रेडिंग में फिर opening stock of finished goods, केवल फिनिश्ड गुड्स। फिर Manufacturing अकाउंट में जो अपन लिखे थे ना ऊपर में, ये देखो बाई ट्रेडिंग, तो इसमें आएगा to Manufacturing cost of production. तो ये वही चीज है जो Manufacturing अकाउंट से यहाँ पर ट्रांसफर होगा, जो गुड्स हम बनाए थे उसकी कॉस्ट। उसके बाद purchase of finished goods minus purchase return, उसके बाद direct expenses of finished goods. देखो केवल फिनिश्ड गुड्स का खर्चा आएगा इसमें, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, क्योंकि बाकी सब तो Manufacturing में चले गया। और इधर सेल्स, कौन सा सेल्स, जो गुड्स बेचेंगे हम फिनिश्ड गुड्स, फिर माइनस सेल्स रिटर्न, और उसके बाद closing stock of finished goods, बस। तो जब, हाँ बोलिए,
सर तो इसमें सर इसमें जो जैसे हम जो डेबिट साइड में लिखे हैं परचेज ऑफ फिनिश्ड गुड्स, तो यदि हम ही सामान बना रहे हैं तो फिर हम कैसे परचेज करेंगे उसको?
हम्म, मान लो आप कोई चीज का, आप मान लो टेबल की Manufacturing कर रहे हैं, आपको 500 टेबल का ऑर्डर आ गया, आपके पास 400 टेबल है, पर किसी ने बोल दिया नहीं मेरे को तो पूरा 500 चाहिए, नहीं तो मैं दूसरे को ऑर्डर दे दूँगा। अब आप क्या करोगे?
कर देंगे सर एक सौ टेबल।
हैं
नहीं नहीं समझा सर, एक बार फिर बताइए।
भाई? आपको 500 का ऑर्डर मिला किसी से और आपके पास 400 ही है, तो आप क्या करोगे?
हम्म।
100 और से किसी से लेके दे सकते हो कि नहीं?
मैं कहीं से और खरीदूँगा। हाँ जी।
हो गया ना purchase of finish goods,
अच्छा हाँ।
सो सिंपल. और ऐसा करते भी है कई लोग कि भाई खुद के पास नहीं है तो दूसरे पास से लेके दे दिए।
जी।
तो ये आपका ट्रेडिंग और Manufacturing जब दोनों एक साथ बनता है तब, और जब Manufacturing नहीं हो तब अपन फॉर्मेट अलग देखे थे ट्रेडिंग का ये ऊपर में, जिसके क्वेश्चन होमवर्क भी दिए आज आपको। तो आज आपके फर्स्ट और सेकंड दो क्वेश्चन होमवर्क है, और Manufacturing का क्वेश्चन नंबर थर्ड है, उसको भी आप ट्राई कर सकते हो, नहीं तो फिर कल बताएँगे आपको,
हम्म।
ठीक है। और रिकॉर्डिंग भी, भी कोशिश करूँगा मैं कि आज का रिकॉर्डिंग आज ही डाल दूँ। और किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं।